नमस्कार दोस्तो टेक्निकल वस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है और यहाँ पार मैं करता हूँ मुएल फॉन्स की अन्बॉक्सिंग और कमपेरिजन जिससे आपको एक नया स्मार्टफॉन पर्चेस करने में कोई दिकत ना है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ रियल मी 11 सिरीज के दो लेटेस्ट 5G स्मार्टफॉन जिसमें हमारे पास है रियल मी 11X 5Z और रियल मी 11 5Z तो आज हम करेंगे इन दोने स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग और कमपेरिजन एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफॉन रहेगा आपके लिए सबसे बेस्ट वैसे दोस्तो इन स्मार्टफॉन के हायर वेरंट की अन्बॉक्सिंग अल्रेडी चैनल पर आ चुकी है और आज मैं इनके लोवर वर्जन की अन्बॉक्सिंग करने जा रहा हूं तो फर्स्ट पॉल दोनों दुसरे पर लगा वी सकते हैं इसके बाद आपको मिलेंगे चार्जर अरप्टर Realme 11X 5Z में आपको मिलेगा 33W का एक सूपर बोक चार्जर जो की फॉन को 50% चार्ज कर लेता है 29 मिनट्स में वही पर Realme 11 5Z में आपको 80W का सूपर बोक चार्जर मिलता है लेकिन फॉन सपोर्ट 67W ही करता है और ये फॉन को 17 मिनट में ही 50% चार्ज कर लेता है USB केविल दोनों में आपको Type-C मिलती है लेकिन ज्यादा बैटर क्वाल्टी आपको Realme 11 की केविल की मिलती है अब आते हम दोनों स्मार्टफोन पर तो दोनों स्मार्टफोन का जो फ्रेंड साइट का लूक है वो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा साइज दोनों का एक जैसा है इनन फिल दोनों स्मार्टफोन हाथ में भी एक जैसे लगते हैं दोस्तों और दोनों पर आपको पंचुल डिस्प्ले मिलती है प्रेप्लाइड इस्क्रेच गार दोनों पर दिया गया है बेग पेनल को देखे तो दोनों स्मार्टफोन में आपको प्लास्टिक बॉड़ी मिलती है लाला कि आपको फील आएगी गिलास फिनिसिंग की लेकिन गिलास फिनिसिंग नहीं दी गई है दोस्तों बिल्कुल फ्लैड वेक पेनल जहां पर आपको लाइट के रिफ्लेक्शन में काफी कमाल के डिजाइन नजर आएंगे जो काफी बढ़िया लग रहे हैं यह हमारे पास यहां पर रियल्मी 11X 5Z है परपल डाउन कलर इसके अलावा यह आता है दूसरा मिड्नाइट ब्लैक कलर वेरेंट में वहीं पर रियल्मी 11 5Z हमारे पास है ग्लोरी गोल्ड कलर वेरेंट और यह ग्लोरी ब्लैक कलर वेरेंट में भी आता है दोस्तों लेकिन मैं black color को suggest नहीं करूंगा, उनके camera के आसपास काफी सारी धूल कटा हो जाती है, वो जो कि आपको विल्कुल साफ साफ नजर आती है, without cover, use करना impossible होता है दोस्तों, क्योंकि उनपर finger print भी काफी सारे आ जाते हैं, लेकिन ये जो color variant है, इन पर नहीं finger print दिखते हैं, नहीं क smartphone में दिया गया है, left side में मिलेगी SIM tray, यहाँ पर आपको triple card slot मिल जाते हैं, दो SIM card, एक memory card, तीनों एक साथ आप दोनों smartphone पर use कर सकते हैं, bottom में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और speaker grills दिये गया है, दोनों smartphone को already हमने boot करके रखा हुआ है, और दोनों smartphone को जब हमने boot किया तो लग बग एक 100% कर लिया है, यहाँ interface कुछ ऐसा नजर आएगा, इसके अलावा यहाँ पर display में देखिए, colors और brightness दोनों smartphone में आपको काफी अच्छी मिल जाती है, colors काफी बढ़िया लग रहे हैं, और दोनों smartphone के edge और bezels, corner ओपर से काफी फतले, नीचे चिन थोड़ी ज़्यादा आपको मि दे रहे हैं, outdoor में भी आप दोनों smartphone का use easily कर सकते हैं, इस scroll आप करते ही आपको दोनों smartphone में सारे के सारे application नजर आएंगे, pre-install application से भरे हुए हैं दोनों smartphone, आला कि unwanted application को आप phone से remove कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर Realme 11 में काफी सारे recommend में आपको application नजर आएंगी, तो इनने disable कर दी sampling rate है दोनों smartphone का, touch काफी smooth और fast दोनों smartphone का दिया गया है, बात करते हैं, display size की तो 6.72 इंच की full HD plus IPS LCD panel के साथ आते हैं, दोनों smartphone जिन में aspect ratio है 229, screen resolution 1080 x 2400 pixel और pixel density 392 ppi की दोनों smartphone में दी गई है, screen to body ratio 91.40% का दोनों smartphone में आपको मिल जाता है, तो काफी कुछ similar है दोनों smartphone में, दोनों smartphone के camera module को देखे, तो बड़े-बड़े size के DSLR type के lens यहाँ पर दिये गए हैं, और अंदर आपको दो चोटे-चोटे lens नजर आएंगी, तो दोनों smartphone की जो camera lens है, इनमें काफी जादा उभार आपको देखने को मिलता है, कबर की जुरत पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि direct यहाँ पर नीचे रखने पर phone को lens पर scratches आ सकते हैं, तो realme 11X 5Z में आपको जो mean camera है, वो 64MP का दिया गया है, दूसरा 2MP का depth sensor camera मिलता है, वहीं पर realme 11 5Z में आपको mean camera मिलेगा 108MP का और यहाँ भी 2MP का depth sensor camera दिया गया है, वैसे दोस्तों इतने पैसे खर्च करने के बाद एक ultra wide angle camera नहीं दिया गया है, front में आपको realme 11 5G दे रहा है 16MP का selfie camera और 8MP के selfie camera के साथ आता है, realme 11X 5Z, आप दोस्तों यहाँ पर हम दोनों smartphone के setting को open करें, तो setting का interface बिल्कुल एक जैसा देखने को मिलेगा, नीची about phone section और इसे open करें, तो realme UI version आपको दोनों smartphone में 4.0 का मिल जाता है, device name, storage mention है, model name mention है, processor की बात करें, तो 2.2 GHz का octa-core processor आपको दोनों smartphone में मिलता है, media tech, density, 6100 plus का chipset दोनों smartphone में दिया गया है, based है 6NM के fabrication पर, mahali G57 के graphic आपको दोनों smartphone में मिल जाते हैं, RAM आपको 6GB वाला variant हमारे पास realme 11X 5Z, और 8GB 128GB variant हमारे पास realme 11 5Z है, तो RAM को आप चाहो तो सीधा दुगना भी कर सकते हो, बस आपने RAM पर क्लिक करना है, और इसके बाद RAM expansion को on करना है, इसके बाद आप सीधे RAM को दुगना कर सकते हैं, इसके अलावा, storage type UFS 2.2 का मिलता है, और RAM type LPDDR4X आपको दी गई है, दोनों smartphone में, वैसे दोस्तों, इन दोनों smartphone का camera comparison अल्रेडी मै कर चुका हो, पूरे हमने details से वाँ पर बताया है, जूम टेस्ट किया है, साथ ही video quality का test किया है, audio quality का test भी हमने उस video में किया है, हम यहाँ पा normal नजरों से देखे camera तो एक जैसे ही दोनों smartphone के camera आपको नजर आएंगे, यह नहीं कि 108 मेगा विक्सल का camera दिया गया है, तो next label का ह कोई भी फर्क आपको नजर नहीं आएगा, front camera realme 11 का थोड़ा सा better देखने को मिल जाता है, color थोड़े better आपको देखने को मिलेंगे, front camera में कोई zoom support दोनों smartphone में नहीं दिया है, तो friends, यह थे realme 11 series के दो बहतरीन smartphone, दोनों ही smartphone अपनी अपनी विसेश खूबियों के साथ आते है लेकिन बात आती है हमें कौन सा smartphone purchase करना चाहिए, तो दोस्तों जिस हिसाब का इन दोनों smartphone का price है, उस हिसाब से तो मैं किसी phone को suggest नहीं करूंगा, क्योंकि दोनों ही smartphone काफी ज़्यादा overpriced हैं दोस्तों, यहाँ पर realme 11 को देख लीजिए, 18,999 रुपे, 8GB, 128GB के लिए आपक खर्च करने पड़ रहे हैं, और इसमें नहीं आपको AMOLED डिस्प्ले मिलती है, नहीं आपको इतना तगड़ा प्रोसेसर दिया गया है, जिससे आप तगड़ी gaming कर सके, मेरे हिसाब से अगर इनका price drop हो जाता है, तभी इनको purchase करने की सोचे, otherwise skip कर दीजे, market में आपको other companies के, other brands के कई बैतरीन smartphone इनसे better मिल जाएंगे, तो आसा करता हूं मेरे दारदी के जानकारी आप सभी के जुरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया smartphone purchase करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ऐसी वीडियोज देखने के लिए, चैनल को जुरूर सब्सक्राइब क हम आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज यहां पर लात रहते हैं